दोस्तों, आज मैं एक्सप्लेन करने जा रहा हूं हाल ही में रिलीज हुई एक क्लासिक horror movie का, जिसका नाम है Salem's Lot. फिल्म की कहानी stephen king की मशहूर नॉवेल पर आधारित है, जो कि एक पिशाच कट बार्लो के बारे में है, जिसे नॉसफेरातु के बाद सबसे डरावना पिशाच माना जाता है। जहां भी वह जाता है, वहां का माहौल कब्रिस्तान जैसा बना देता है और वहां एक भी व्यक्ति वहां उसका एक बिजनेस पार्टनर होता है, लेकिन असल में वह उसका सेवक होता है। इस बार बार्लो ने जेरूसलम्स लॉट नाम के शहर को चुना है और Salem's Lot इसी का छोटा रूप है। अब इस शहर के साथ क्या होता है, जानेंगे आज की इस वीडियो में। बार्लो अपने सहायक से कहता है कि शाम छः बजे एक क्रेट आएगा और तुम्हारा काम है कि उसे मेरे घर तक सावधानी से ले जाना और सेल में रखना। फिर वह व्यक्ति एक ट्रक वाले के साथ क्रेट को घर तक लाता है। मास्टन शैतान की पूजा किया करता था। एक दिन उसने अपनी पत्नी को मार डाला और फिर खुद को भी खत्म कर लिया। इसके बाद यहाँ रहने वाले लोगों के लिए ये घर मनहूस साबित हुआ, इसीलिए 40 साल से यह खाली पड़ा था और इसलिए स्टेकर ने जानबूझकर इसी घर को खरीदा था, क्योंकि लोग इस घर से डर कर दूर रहते हैं और वह अपनी बुरी योजनाएं आराम से कर सकता था बिना किसी बाधा के। खैर, वह व्यक्ति कहता है, अपनी दादी के किस्से बंद करो और काम पर लगो। वह कहता है, तुम क्या कर रहे हो? यहाँ से चलो, यहाँ ज़्यादा देर रुकना ठीक नहीं है। इससे बार्लो का सम्मोहन टूट जाता है और दोनों वहाँ से चले जाते हैं। अब हम कहानी के मुख्य पात्र Ben Mears को देखते हैं, जो कार में बैठा रेडियो सुन रहा है। रेडियो से हमें पता चलता है कि यह 1975 का समय है। बैन मास्टन हाउस के ठीक सामने होता है और उसे टकटकी लगाकर देख रहा था। तभी शहर का शेरिफ वहां आता है और बैन से पूछता है, क्या तुम खो गए हो? इस पर बैन कहता है कि वह एक लेखक है और पहले इसी घर में रहा करता था। अब वह अपनी अगली किताब के लिए प्रेरणा खोज रहा है। शेरिफ कहता है, देखो, अगर तुम कुछ गड़बड़ करने आए हो तो प्लीज़ मत करना, नहीं तो मुझे काम पर लगना पड़ेगा, जो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। इससे आप समझ सकते हैं कि इस शहर के लोग कितने भ्रष्ट हैं। शहर के किसी भी घर में धार्मिक वस्तुएं नहीं मिलेंगी, क्रॉस वगैरह कुछ भी नहीं। और यहाँ की जनसंख्या केवल 1282 है। तो यह है पूरे Salem's Lot का दृश्य, एक छोटा और भ्रष्ट शहर। अब आप समझ गए होंगे कि बार्लो ने इस शहर को क्यों चुना है। तो ये थी फिल्म की कुछ छिपी हुई बातें। अब कहानी की ओर लौटते हैं, जहां हम बैन को एक रियल एस्टेट शॉप पर देखते हैं। वहां उसकी मुलाकात सुशन नाम की लड़की से होती है, जो बैन की किताब पढ़ रही थी और उसकी बहुत बड़ी फैन थी। उसका बैन पर क्रश भी होता है, लेकिन वह उसे पहचान नहीं पाती, क्योंकि उसने किताब में सिर्फ उसका चित्र देखा था। वह कहती है, मुझे लगता है मैंने तुम्हें कहीं देखा है।
बैन कहता है, वह सब छोड़ो, ये बताओ कि किताब कैसी है। सुशन कहती है, किताब तो कमाल की है, मैं चाहती हूँ कि यह कभी खत्म ही ना हो। तभी शॉप का मालिक वहाँ आता है और बैन उससे कहता है कि उसे मास्टन हाउस किराए पर चाहिए, लेकिन उसने किसी को वहाँ देखा है। वह आदमी बताता है कि 40 साल से वह घर खाली पड़ा था, लेकिन इंग्लैंड से स्टेकर नाम का कोई आया है जिसने उसे खरीदा है। सुशन पूछती है, तुम्हें मास्टन हाउस के बारे में कैसे पता? बैन कहता है कि नौ साल की उम्र तक वह वहीं रहता था। सुशन कहती है, तुम मुझे इसलिए जाने पहचाने लग रहे हो। जब वह अपना नाम बताता है तो सुशन उसे पहचान लेती है और सोचती है, ये तो वही है मेरे सपनों का राजकुमार। उसके बाद वह बैन को एक महिला के घर का पता देती है ताकि वह वहां आराम से रुक सके। अब कहानी के दूसरे पात्र की ओर बढ़ते हैं, जो कि एक 11 साल का बच्चा है।
और उसका नाम।
नाम मार्क होता है। मार्क भी हाल ही में टाउन में आया था और स्कूल में आज उसका पहला दिन था। मार्क बहुत ही टैलेंटेड बच्चा था, जिससे उसकी कई दोस्ती हो जाती है। वह सबको एक एस्केप मैजिक ट्रिक दिखा रहा था। तभी स्कूल का बदमाश लड़का रीची वहां आता है और उसे धमकाने की कोशिश करता है, लेकिन मार्क उल्टा उसका ही हाथ मोड़ देता है। इधर दोनों बच्चे लड़ रहे थे, लेकिन टीचर उनका ध्यान नहीं दे रहे थे। तभी मैट नाम का टीचर उन्हें देख लेता है, आकर उन्हें छुड़ाता है और उन्हें समझाता है कि लड़ाई करना बुरी बात है। स्कूल के बाद मार्क अपने दोस्तों के साथ घर जाने लगता है। तभी शॉप से स्टेकर उन पर नज़र रखे हुए होता है। वह अपने मालिक के लिए पहले शिकार की तलाश में था। उधर बैन लाइब्रेरी में होता है और वह मास्टन हाउस की हिस्ट्री के बारे में research कर रहा था। तभी सुशन अपनी मां के साथ लाइब्रेरी में आती है, जहां की लाइब्रेरियन भी सुशन की दोस्त होती है और उसे बताती है कि बैन यहीं पर है। उसने बैन के बारे में भी research कर रखी थी। वह बताती है कि पहले बैन इसी टाउन में रहता था, लेकिन एक कार एक्सीडेंट में उसके माता-पिता की मौत हो गई थी। अब वह सालों बाद यहाँ लौटा है और पूरे दिन लाइब्रेरी में रहता है। शायद वह अपनी नई किताब पर काम कर रहा है। जाते जाते सुशन बैन को इशारों में बता देती है कि इस हफ्ते उसका घूमने का प्लान है, लेकिन किसके साथ ये वह नहीं बताती। बैन उसके इशारे को समझ जाता है कि उसे बैन के साथ ही घूमना है। उधर मार्क के दोस्त उसके घर पर होते हैं और हमें पता चलता है कि मार्क हॉरर का बहुत बड़ा फैन है। वही पूरी कहानी को कुछ शब्दों में बदलाव के साथ पुनः लिखित। इवन रीची से नहीं, मार्क कहता है कि नहीं, मुझे डर नहीं लगता। एलपी कहता है कि अगर कल को वो कुछ बड़े लड़कों को साथ लेकर आए तब क्या।
मार्क कहता है कि फिर भी मैं पीछे नहीं हटूंगा, मैं मुकाबला करूंगा। इसी पर एलपी का बड़ा भाई डैनी, जिस पर मार्क उसे एक माउथ ऑर्गन देकर कहता है कि जब भी डर लगे इसे बजाना। प्रसिद्ध जादूगर होडिनी भी ऐसा ही करता था और मैंने यह उसी से सीखा है। फिर बच्चे अपने घर की ओर चलने लगते हैं, तभी स्टेकर अपनी कार लेकर उनके पास आता है और उन्हें लिफ्ट ऑफर करता है। लेकिन बच्चों को सिखाया गया था कि अजनबियों से लिफ्ट नहीं लेते और वो मना करके चले जाते हैं। उधर बैन और सूशन घूमने जाते हैं, जहां सूशन बताती है कि वह यहां की नहीं है, बल्कि बॉस्टन से आई है और बस रियल एस्टेट एजेंट का लाइसेंस मिलने तक ही यहां रहेगी। उधर बच्चे जंगल के रास्ते अपने घर लौट रहे थे, सूर्यास्त हो चुका था और स्टेकर उनका पीछा कर रहा था। मौका देखकर वह डैनी को पकड़ लेता है। जब डैनी का भाई समझता है कि वह लापता है तो वह चिंतित हो जाता है। इस दौरान शेरिफ उसे बताता है कि एक बच्चे की गुमशुदगी की रिपोर्ट आई है। इस दौरान शेरिफ उसे बताता है कि एक बच्चे की गुमशुदगी की रिपोर्ट आई है। डैनी डर जाता है लेकिन समझ पाता उससे पहले बार्लो उस पर हमला कर देता है। अगले दृश्य में हम देखते हैं कि डैनी अपनी मां से कहता है कि वह बीमार है, उसे अच्छा नहीं लग रहा। उसकी मां उसे अस्पताल ले जाती है, जहां डॉक्टर बताती हैं कि डैनी को पर्नीशियस अनीमिया नामक बीमारी है जिससे खून की कमी होती है। यह विटामिन बी की कमी के कारण होती है, जिससे लाल रक्त कोशिकाएं कम बनती हैं। आमतौर पर यह उम्र के साथ बढ़ती है, लेकिन डैनी अभी बच्चा है और उसकी रक्त कोशिकाएं 40 साल के व्यक्ति के समान हैं। बैन पूछता है कि अब हमें क्या करना चाहिए। टीचर कहता है कि डॉक्टर और पुलिस को बुलाओ, लेकिन वैम्पायर वाली बात का जिक्र मत करना। बस कह देना कि वह बीमार था इसलिए उसे यहाँ लाया और यह नींद में ही मर गया। डॉक्टर आकर उसे चेक करती हैं। माइक की बॉडी सफ़ेद पड़ चुकी थी, जैसे उसमें खून ही ना हो। तभी टीचर कहता है कि क्या डैनी की मौत भी खून की कमी से हुई थी। शेरिफ कहता है कि क्या तुम कह रहे हो कि इन दोनों की मौतों में कोई कनेक्शन है। डॉक्टर से सवाल पूछते हैं कि तो फिर आप ही बताइए ये कैसे मरा। डॉक्टर कहती हैं कि जैसे ही मुझे पता चलेगा मैं बता दूंगी। इसके बाद वे माइक की बॉडी को वहां से ले जाते हैं। अब आता है फिल्म का सबसे आइकॉनिक और डरावना दृश्य, जब डैनी खिड़की पर आता है और उसकी आंखें चमक रही होती हैं। मार्क उसे देखता है और वह उसे सम्मोहित करके खिड़की खोलने पर मजबूर कर देता है।
तभी वह मार्क के सामने बार्लो का जिक्र करता है। मिस्टर बार्लो आपसे मिलना चाहते हैं, और वह मार्क की ओर बढ़ता है। अब मार्क के पास कई सारे सामान पड़े थे, जिनमें एक क्रॉस भी था। फिल्म में दिखाया गया है कि वैम्पायर जैसी बुरी शक्तियों के आसपास होने पर क्रॉस तेज चमकने लगता है। पुरानी फिल्म में ऐसा नहीं था। खैर, मार्क उसी क्रॉस का उपयोग करके डैनी को भगाने में सफल हो जाता है। मार्क को इन भूतिया शक्तियों की कुछ जानकारी थी, इसलिए उसे समझने में देर नहीं लगती कि बार्लो एक वैम्पायर है और वही यह सब कर रहा है। उधर टीचर भी वैम्पायर पर research कर रहा होता है। तभी माइक आकर उस पर हमला करता है और उसे सम्मोहित करने लगता है, लेकिन तभी टीचर के हाथ में क्रॉस आ जाता है, जिसे दिखाकर वह माइक को वहां से भगा देता है। उधर नर्स डॉक्टर को बताती है कि डैनी की मां की भी मौत हो गई है, उसकी मौत भी खून की कमी से हुई है। फिर उन्हें पता चलता है कि मुर्दाघर से माइक की बॉडी गायब थी, जिसके बाद डॉक्टर टीचर से मिलने उसके घर जाती है, जहां वह उसे घायल हालत में मिलता है और वह बताती है कि डैनी की मां भी मर चुकी है और माइक की लाश भी गायब है। इसके बाद टीचर बैन और सूशन को बुलाता है और अपनी research के अनुसार बताता है कि विश्वास, क्रॉस, सफ़ेद गुलाब या लहसुन, इनसे ही वैम्पायर से मुकाबला किया जा सकता है। और अजीब बात यह है कि इस शहर में एक भी सफ़ेद गुलाब मिलने लायक नहीं है। फिर उन्हें पता चलता है कि स्ट्राइकर ने सारे सफ़ेद गुलाब खरीद लिए हैं। इससे उन्हें शक होता है कि बार्लो एक वैम्पायर है और स्ट्राइकर उसके लिए काम करता है, लेकिन डॉक्टर को इन बातों पर विश्वास नहीं होता। वह कहती है कि हमारे पास कोई सबूत नहीं है सिवाय माइक की गायब लाश के। टीचर कहता है कि वह गायब है तो उसके पीछे एक कारण है। कल रात वह मुझ पर हमला करने आया था और वह एक वैम्पायर है। डॉक्टर कहती है कि अगर ऐसा है तो डैनी की मां की मौत भी इसी कारण से हुई होगी, तो वह भी वैम्पायर बन चुकी होगी। रात में जाकर देखते हैं, सारी सच्चाई साफ हो जाएगी। टीचर कहता है कि तुम लोग जाओ, मुझे बार्लो और स्ट्राइकर के बारे में और जानकारी जुटानी है। इसके बाद टीचर देखता है कि स्ट्राइकर ने सूशन की मां को भी अपने वश में कर लिया है और वह उसके साथ नाच रही थी। उधर मार्क एक स्ट्राइकर लेकर बार्लो को मारने के लिए निकलता है और तहखाने के रास्ते से अंदर जाता है। तभी टीचर भी उसे वहां मिल जाता है, जो पहले से वहां कुछ खोज रहा था, लेकिन बाहर से अचानक स्ट्राइकर तहखाने का दरवाजा बंद कर देता है और ताला लगा देता है, जिससे वे अंदर फंस जाते हैं। इसके बाद बार्लो टीचर पर हमला कर देता है और स्ट्राइकर मार्क को पकड़ लेता है। उधर ये लोग डैनी की मां की लाश पर नजर रखते हैं कि वह वैम्पायर बनकर जिंदा होती है या नहीं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। सूशन कहती है कि अगर ये सच में उठ गई तो हम क्या करेंगे, और अगले ही पल वह जिंदा हो जाती है और वह डैनी को पुकारने लगती है कि बेटा तुम कहाँ हो, तुम्हारी माँ तुम्हें बुला रही है। ये देखकर सभी के पसीने छूट जाते हैं और मज़ेदार बात यह है कि बचाव के लिए उन्होंने क्रॉस भी नहीं लाया था। इस पर डॉक्टर आइसक्रीम की स्टिक्स को जोड़कर क्रॉस बनाने लगती है, लेकिन वह चमक नहीं रहा था, यानी वह काम नहीं कर रहा था। सुशन कहती है कि शायद इसे टेप से जोड़ना होगा और वह टेप लगाने लगती है। इतने में डैनी की माँ उठकर बैठ जाती है और उनकी ओर बढ़ने लगती है, लेकिन तब तक वे क्रॉस को जोड़ लेते हैं और वह चमकने लगता है। बैन क्रॉस दिखाकर कहता है कि जीसस के नाम पर मैं तुम्हें आदेश देता हूं कि, लेकिन तभी टेप खुल जाता है और अब तो उनकी मुश्किल बढ़ने वाली है और वह सीधा डॉक्टर पर ही हमला करती है, लेकिन बैन ने पीछे से उसे कसकर पकड़ रखा था, फिर भी वह डॉक्टर को काट लेती है। तभी सुशन न्यू सीटू और उसे वापस उसकी पीठ पर लगा देती है, जिसके बाद वह चादर के अंदर से ही गायब हो जाती है। लेकिन डॉक्टर को उसने काट लिया था। इससे पहले कि उसके शरीर में वैम्पायर के कीटाणु फैलें, वह खुद को रेबीज का इंजेक्शन लगा लेती है और यह उपाय भी काम कर जाता है। क्रॉस लगाने के बाद भी उसे कुछ नहीं होता, यानी वह वैम्पायर बनने से बच गई। बैन कहता है कि वहाँ कलम और चर्च जाएंगे, वहाँ क्रॉस, पवित्र जल सब मिल जाएगा। फिर वे टीचर को देखने उसके घर जाते हैं। घर के सामने दो वैम्पायर खड़े होते हैं और वे समझ जाते हैं कि शायद इन्होंने टीचर को भी ख़त्म कर दिया है। फिर वे वहां से चले जाते हैं। इधर स्टेकर ने मार्क को उल्टा बांध कर लटका रखा था। उसे क्या पता था कि यह बच्चा महान जादूगर हॉडिनी का फैन है और वह भी सिक्योरिटी ट्रिक्स जानता था। इसी के सहारे वह खुद को आज़ाद कर लेता है और मौका देखकर रॉड से स्टेकर को ख़त्म कर देता है। उधर बाकी लोग चर्च जाकर फादर को सब कुछ बताते हैं। तभी मार्क भी वहां आता है। वह बताता है कि टीचर को भी बार्लो ने वैम्पायर बना दिया। मुझे पता चल गया था कि बार्लो ही वैम्पायर हेड है। मैं उसे मारने गया था, उसे तो नहीं मार पाया, लेकिन स्टेका को मैंने मार दिया। खैर, मैं तो यहाँ पवित्र जल लेने आया हूँ और अब मुझे बार्लो को मारना है। सबको यकीन ही नहीं होता कि ग्यारह साल का बच्चा ये सब कर रहा है। इस उम्र में बच्चे बिस्तर गीले कर देते हैं और वह वैम्पायर हेड को मारने जा रहा है। खैर, वे उसे रोक लेते हैं और कहते हैं कि रुक जाओ, हम भी तुम्हारे साथ चलेंगे। फिर सब मास्टन हाउस जाते हैं, लेकिन स्टेकर की बॉडी उन्हें वहां नहीं मिलती। फिर वे तहखाने में चेक करने जाते हैं, जहां वैम्पायर के रूप में टीचर उन पर हमला करने आता है।
बेन तुरंत उसे स्टेक से मार देता है, लेकिन जल्दी में कंधे पर ही लगा था, जिससे वह खत्म नहीं हुआ और वह बेन को पकड़ लेता है और कहता है कि बार्लो आ रहा है, आज तुम और तुम्हारा परिवार भी खत्म हो जाएगा। तब बाकी लोग तहखाने का दरवाज़ा खोल देते हैं, जिससे सीधी धूप टीचर पर पड़ती है और उसका हाथ जलने लगता है। वह बेन को छोड़ देता है। फिर बेन उसके दिल में स्टेक मारता है और वह आखिरकार खत्म हो जाता है। इसके बाद सब अपनी फैमिली को बचाने जाते हैं और तय होता है कि सूर्यास्त से पहले सबको साथ लेकर चर्च पहुंचना है, क्योंकि वहां वैम्पायर नहीं आ सकते। घर के बाहर दूध और अखबार इकट्ठा होने लगे थे, यानी लगभग पूरा टाउन खत्म हो चुका था। इन सब से डरकर शेरिफ टाउन छोड़कर जा रहा था। डॉक्टर कहती है कि तुम जिम्मेदारी से भाग रहे हो, लोगों को तुम्हारी जरूरत है। शेरिफ कहता है कि यहाँ बचा ही कौन है, पूरा टाउन खत्म हो गया है, थोड़ी देर और रहा तो मैं भी मारा जाऊंगा। मैं तो कहता हूँ कि तुम भी यहाँ से निकल जाओ। फिर वह वहाँ से चला जाता है। सुजैन अपनी माँ को लेने जाती है, लेकिन वह पहले ही बार्लो की सेवक बन चुकी थी और तभी वहाँ एक वैम्पायर सुजैन को काट लेता है। तभी बीच में बैन आकर सुजैन को बचा लेता है। मार्क अपनी माँ के साथ फादर के पास आता है।
अपने मॉम डैड।
को कन्वींस करने में लगा हुआ था कि टाउन पर वैम्पायर्स ने अटैक कर दिया है और तुरंत चर्च जाना होगा, लेकिन वो उनकी बात पर यकीन करने को तैयारी नहीं थे। अपने मॉम डैड को कन्वींस करने में लगा हुआ था कि टाउन पर वैम्पायर्स ने अटैक करने को तैयारी नहीं था। अपने मॉम डैड को कन्वींस करने में लगा हुआ था कि टाउन पर वैम्पायर्स ने अटैक करने को तैयारी नहीं था। अपने मॉम डैड को कन्वींस करने में लगा हुआ था कि टाउन पर वैम्पायर्स ने अटैक करने को तैयारी नहीं था। लेकिन तभी बैम उसके बार साथे खेड़ जाता है और वो वापस चर्च की तरह भागता है। इसे दौरान माइक उस पर छलांग लगा देता है, लेकिन तब तक डॉक्टर ने बैन को स्टेक दे दिया था, जिससे बैन माइक को मार देता है। और फिर डॉक्टर बागी वैम्पायर्स को क्रॉस दिखाकर बैन को अंदर ले लेती है। फिर बैन पूछता है कि फादर कहाँ है। डॉक्टर बताती है कि वो तो ख़त्म हो गए। फिर पूछता है कि शेरिफ का क्या हुआ। इसका जवाब उसे शेरिफ की लाश देती है। अगले दिन दोनों टाउन के चक्कर लगाते हैं। पूरा टाउन सुनसान पड़ा था, ना बंदा था ना बंदे की साथ। और इधर मार्क ने पूरी रात ट्री हाउस में ही बिता दी थी। इधर दोनों मार्क की घर उसे देखने जाते हैं, जहां उन्हें उसका नोट मिलता है कि मैं बार्लो को मारने जा रहा हूं। इधर हम मार्क को देखते हैं, जिसे लगता है कि बार्लो दुकान में छुपा होगा और वो दुकान तोड़कर अंदर उसे मारने जाता है। दो बज के बत्तीस मिनट, लेकिन वहां बार्लो नहीं होता है, डैनी होता है, जो तुरंत मार्क पर टूट पड़ता है। लेकिन मार्क ने हाथ में स्टेक ले रखा था, जो सीधा डैनी के दिल में घुस जाता है और वो भी ख़त्म हो जाता है। फिशॉफ के बाहर निकलते ही बैन और डॉक्टर उसे देख लेते हैं और अब तीनों एक साथ थे और वो लोग उसकी बात मान लेते हैं कि बच्चे की बात में दम तो है। फिर बैन एक अजीब बात नोटिस करता है कि टाउन में इतनी सारी कारें हुआ करती थी, लेकिन अब एक भी नहीं दिख रही। फिर सारी कार उन्हें थिएटर वाले ग्राउंड पर लगी मिलती है। फिर बैन जाकर सुजैन की कार ढूंढता है। वो डिक्की खोलकर देखता है तो अंदर सुजैन चैन से सो रही थी और उन्हें पता चलता है कि दिन में सारे वैम्पायर्स कहाँ गायब हो जाते हैं, वो कार के डिक्की में ही सोते हैं। डॉक्टर फिर कहती है कि सुजैन को मार दो, लेकिन ये उससे नहीं हो पाता, जिस पर डॉक्टर ही उससे मारने जाती है। लेकिन इससे पहले कोई डॉक्टर को ही शूट करके ख़त्म कर देता है और ये सुजैन की मॉम ही होती है जो अपनी वैम्पायर बेटी को प्रोटेक्ट कर रही थी। वो बैन और मार्क पर भी गोलियां चला दिए, जिससे बचकर दोनों छुप जाते हैं। तब ये बैन देखता है कि सनसेट होने वाला था और वैम्पायर डिक्की से बाहर निकलने लगते हैं, जिससे बचने के लिए दोनों समलेट की तरह भागते हैं, लेकिन कुछ वैम्पायर बैन को पकड़ लेते हैं। तब ये मार्क के दिमाग में एक आइडिया आता है और वो कार चलाकर बड़े वाले एक बोर्ड को गिरा देता है, जिससे डायरेक्ट समलेट वैम्पायर पर पड़ जाती है और वो सब जलकर ख़त्म हो जाते हैं। तभी सुजैन की मॉम बैन को चूट करने आती है, लेकिन मार्क गाड़ी से उसको भी उड़ा देता है और अब पूरे टाउन में बस ये दोनों ही जिंदा बचे थे और अब इन्हें बार्लो को ख़त्म करना था। लेकिन बार्लो के पास तो अपना कॉफिन था और वो उसी में सो रहा होगा, लेकिन उसका कॉफिन कहाँ हो सकता है। तभी मार्क की नज़र बड़े से लोडर पर पड़ती है। उसे लगता है कि पक्का बार्लो का कॉफिन इसी में होगा और उसका अंदाज़ा एकदम सही था। फिर बैन कॉफिन को खींचकर धूप में ले आता है और कॉफिन को खोलने लगता है और मार्क शटेक लेकर तैयार था, लेकिन कॉफिन बहुत भारी था, मार्क उसे नहीं खोल पाता। तब इतने में धूप खत्म हो जाती है और कॉफिन शैडो के अंदर आ जाता है और उस समझ जाते हैं कि अब ये बाहर आएगा। दोनों स्टेक लेकर तैयार हो जाते हैं, लेकिन वो इतनी फोर्स से बाहर निकलता है कि उन दोनों को पीछे हटना पड़ता है। फिर दोनों एक शॉप में जाकर छुप जाते हैं, लेकिन तभी सुजैन पीछे से बैन पर अटैक कर देती है और ना चाहते हुए भी बैन को उसे मारना पड़ता है। इधर मार्क भाग उस गिरे हुए बोर्ड के नीचे छुपा हुआ था। तभी बार्लो बोर्ड चीर कर उसे पकड़ लेता है और मार्क को ऊपर खींचकर उसे काटने आता है। तभी पीछे से बैन स्टेक को उसके मुंह के आर पार कर देता है और फिर एंड में उसके दिल में स्टैब करके फाइनली उसे ख़त्म कर देता है। और इन सब के बाद दोनों इस टाउन को छोड़कर चले जाते हैं और ये मूवी यहीं पर ख़त्म जाती है। तो दोस्तों ये थी Salem's Lot की एक्सप्लेनेशन। उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो फिर मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर और कीप वॉचिंग।